और पश्चिम बंगाल के sandeshkhali मामले से इस वक्त की बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा दखल दिया इस पूरे मामले में। सुप्रीम कोर्ट ने संसद की विशेषाधिकार समिति के नोटिस पर रोक लगा दी है। आपको बता दें, ममता सरकार की याचिका पर कोर्ट ने कदम उठाया है और लोकसभा सचिवालय से चार हफ्ते में जवाब भी मांगा है। पिछले हफ्ते sandeshkhali जाने के लिए बंगाल बीजेपी अध्यक्ष और सांसद सुकांत मजूमदार पुलिस से झड़प उनकी हो गई थी, उसमें वो घायल हो गए थे। उसी मामले पर संसद की विशेषाधिकार समिति ने बंगाल के मुख्य सचिव, डी जी पी और जिला अधिकारी समेत बड़े अधिकारियों को तलब भी किया था। लेकिन अब इस पूरे मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई है और आपको बता दें, जो विशेषाधिकार समिति का नोटिस था उस पर यह सुनवाई की गई है। और इस बीच ये भी जानकारी मिल पा रही है, जो समन्स जारी किए गए थे उस पर रोक लगा दी गई है। तो बड़ा दखल यहां पर सुप्रीम कोर्ट का इस पूरे मामले में देखा गया है।
sandeshkhali पर आज बेहद गर्मा गर्म दिन रहने वाला है। आज sandeshkhali पर चार बहुत बड़ी खबरें हैं, एक एक करके बताएंगे मैं आपको। sandeshkhali पर आज सुप्रीम कोर्ट में अहम सुनवाई हुई, यानी sandeshkhali की महिलाओं की जुबानी जो बातें सामने आई है सबके सामने, उन बातों को अभी तक कोई सुनने को तैयार नहीं है।
तो देखिए, इस पूरे मामले को लेकर गहमा गहमी बहुत ज्यादा तेज हो रही है। लेकिन पिछले हफ्ते सुप्रीम कोर्ट में sandeshkhali की निष्पक्ष जांच करवाने के लिए याचिका दाखिल की गई थी। ग्राफिकली आपको समझाने की कोशिश की आ, करेंगे कि आखिर मांग क्या उठाई गई थी। ये मांग उठाई गई थी कि सुप्रीम कोर्ट की निगरानी में सी बी आई या एस I T मामले की जांच करे और अदालती सुनवाई भी बंगाल के बाहर हो। ये पहली मांग की गई थी। उसी याचिका पर आज सुनवाई भी होनी है। दूसरी बड़ी खबर यह है कि शुभेंदु अधिकारी की याचिका पर कलकत्ता हाई कोर्ट आज सुनवाई करने वाला है। शुभेंदु अधिकारी ने आज sandeshkhali जाने की इजाजत भी मांगी है, लेकिन पिछले हफ्ते पुलिस ने यहां पर धारा एक सौ चौवालीस का हवाला देकर उन्हें sandeshkhali नहीं जाने दिया था। तीसरी बड़ी बात यह है कि लोकसभा की विशेषाधिकार कमेटी ने आज बंगाल के मुख्य सचिव और डी जी पी समेत बड़े अधिकारियों को जो समन्स जारी किए थे उस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दी है और बंगाल सरकार ने लोकसभा की कमेटी के समन्स का विरोध भी किया था। खबर।
बस इतना ही, मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए न्यूज़ जागरूक भारत।